नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे लंबी कविता के संदर्भ में कुकुरमुत्ता की विश्लेषण व्याख्या। चौथे दशक के अंत और पांचवें दशक के प्रारंभ के वर्षों के दौरान भारतीय बुद्धिजीवियों की जनवादी झुकाव रखने वाली श्रेणियों ने दूसरे देशों की अग्रणी विचारधारा और संस्कृति का विस्तृत और गहन परिचय प्राप्त किया। उन प्रगतिशील लेखकों की भांति निराला ने भी मैक्सिम गोर्की की रचनाओं में रुचि ली। इस युग के कवि अपने काव्य संग्रहों में पुरातन के नाश एवं नवजीवन की कोपलों के प्रस्फुटन का आह्वान करते हैं। भविष्य के दर्पण में झांक कर उन्होंने नवयुग की उषा की उस शोषण मुक्त समाज की झलक पाई जो धरती के सभी लोगों के लिए स्वर्ण युग लेकर के आएगा। शोषित वर्ग के लोगों के प्रति सहानुभूति प्रगतिशील धारा के लेखकों का एक प्रमुख विषय था। छायावादी रचनाओं में भी यथार्थवाद के दर्शन होने लगे थे। यथार्थवाद की दिशा में निराला की सृजन प्रक्रिया के विकास के निर्धारण में राष्ट्रीय मुक्ति आंदोलन का भी महत्वपूर्ण स्थान है। इस आंदोलन ने निराशा के मन में मातृभूमि व जनता के प्रति उत्तरदायित्व बोध उत्पन्न किया। निराला ने अपनी कविताओं के माध्यम से दयनीय जीवन जी रहे लोगों की ओर सबका ध्यान खींचा। सामाजिक अन्याय के विरुद्ध विरोध में कवि धीरे धीरे साम्राज्यवादी उत्पीड़न और पूंजीवादी शोषण द्वारा पैदा किए गए सामाजिक अभिशापों की सजग आलोचना की और प्रवृत्त होते चले गए। निराला के कवि स्वरूप और उनकी लंबी कविता कुकुरमुत्ता ने एक नया पृष्ठ जोड़ा। यह कविता अनूठी रूप कला, अभिव्यक्तिपूर्ण लक्षणाओं और सजीव जनभाषा के कारण अपना विशिष्ट स्थान रखती है। यह कविता के दो भागों में है। प्रथम भाव भाग में भाव साग यह है कि एक नवाब के बाग में माली तथा अन्य सेवक फूल उगाते हैं। नवाब को फारस से लाए गए गुलाब के फूल अति विशेष रूप से पसंद हैं। उसी स्थान पर गुलाब के पास ही कुकुरमुत्ता भी उत्पन्न हो जाता है, जो कि गंदे और नम स्थान में स्वतः ही उत्पन्न होता है। कुकुरमुत्ता गुलाब की सुंदरता से हर्षित नहीं होता है, क्योंकि गुलाब की छाया के कारण वह धूप और गुलाब की जड़ों के कारण भूरस से वंचित रह जाता है। भद्दा किंतु विनम्र कुकुरमुत्ता गुलाब की याद दिलाता है कि उसकी सुंदरता उसे किस मूल्य पर मिली है।
इस लंबी कथा का, कविता का पहला भाग कुकुरमुत्ते के स्वगत कथन के रूप में है। कुकुरमुत्ता उस श्रमिक वर्ग का प्रतीक है जो वास्तविक अर्थों में इस धरती का स्वामी है। गुलाब परोपजीवी व शोषक वर्ग का प्रतीक है जो मात्र पूंजीपतियों का मन बहलाव करता है। निराला की इस लंबी रचना के रूपक निहितार्थ और वैचारिक स्वरूप को लेकर भारतीय साहित्यकारों में भी पर्याप्त मतभेद है। प्रकाश चंद्र गुप्त कुकुरमुत्ता और गुलाब को क्रमशः श्रमिक व पूंजीपति का प्रतीक मानते हैं। बचन सिंह इस कथन में अपनी बात और जोड़ देते हैं कि सीमा की चेतना के अभाव से ग्रस्त कुकुरमुत्ते को लंबा चौड़ा स्वगत कथन आज के राजनेताओं की निम्न स्तरीय बकवास का स्मरण करवाता है। रामेश्वर चंद्र मेहरा तो यह मानते हैं कि कुकुरमुत्ता रचना में श्रमिक वर्ग के हितों का समर्थन किया गया है, किंतु साथ ही वे यह भी मानते हैं कि कवि के समाजवादी आदर्शों ने वेदांती बाना धारण कर लिया है। इंद्रनाथ मदान के अनुसार कुकुरमुत्ता श्रमिक वर्ग की अपेक्षा स्वयं निराला का बिंब अधिक है। राम रतन भटनागर मानते हैं कि गुलाब और कुकुरमुत्ते में टकराव भारतीय व पश्चिमी संस्कृति के बीच का टकराव है। उपाध्याय जी कुकुरमुत्ते को वास्तविक जीवन और दैनिक जीवन व्यापार मानते हैं, जिसके अभाव में मानव का अस्तित्व असंभव है। कुकुरमुत्ता का दूसरा भाग गरीबों के जीवन का वर्णन से प्रारंभ होता है। श्रमिक वर्ग की हताशा भरी निर्धनता पर बल देने के लिए निराला ने नवाब के बाग के समक्ष गरीबों के दुर्गंध भरे झोंपड़ों को चित्रित किया है। समस्त हिंदी काव्य जगत में श्रमिकों के जीवन, उनके दुखों और क्षणिक प्रसन्नता का इतना सच्चा चित्रण खोज पाना संभवतः कठिन ही है। निराला अभावों, दुखों व भूख से भय के चित्रण में जाति, वर्ण, धर्म और नस्ल का भेद अपना अथवा पूर्वाग्रह नहीं रखते। कुकुरमुत्ता के दूसरे भाग में कवि दो सात वर्षीय बालिकाओं की चर्चा करते हैं। इनमें से एक तो नवाब की बेटी बहार और दूसरी माली की बेटी गोली। इनमें गहरी मित्रता है। गोली की माँ अर्थात माली की पत्नी मोना नवाब की प्रेमिका है। उसे इस बात का गर्व है कि उसकी बेटी की मित्रता नवाब की बेटी के साथ है।
एक दिन दोनों बाग में घूम रही होती हैं। वहाँ गोली को अचानक कुकुरमुत्ते मिल जाते हैं। दोनों बालिकाएँ माली के घर जाती हैं। वहाँ गोली की माँ मोना कुकुरमुत्तों का अत्यंत स्वादिष्ट शाक तैयार करती है। यह समाचार पाकर नवाब भी यह शाक खाने के लिए इच्छुक हो जाते हैं। नवाब माली को आदेश देते हैं कि गुलाबों की सभी क्यारियों में उनके स्थान पर कुकुरमुत्ते लगा दिए जाएँ। तब माली ने कहा कि यह संभव नहीं है, क्योंकि कुकुरमुत्ते तो वहीं उगते हैं जहाँ वे चाहते हैं। इस लंबी कविता का दूसरा भाग पहले भाग का ही पूरक है और उसका विकास भी करता है। इस पूरे रूपक का मुख्य भाव श्रमिकों की प्रस्तुति है। निराला स्पष्ट रूप से निष्कर्ष देते हैं कि सच्चा नवाब धनी या रईस नहीं, बल्कि साधारण श्रमिक ही है। कुकुरमुत्ता कविता का बाहरी रूप भी निराला के नवीन विचारों और मनःस्थितियों के अनुरूप है। कवि ने इसमें नए बिंबों और प्रतीकों की रचना की है, साथ ही नई लक्षणाओं को उपयोग में लाए हैं। इससे उनके कटु उपहास, सूक्ष्म व्यंग, सटीक और निशाने पर ठीक बैठने वाले विवरण निराला के काव्य का अभिन्न अंग बन गए हैं। पहले निराला की कविताओं में प्राकृतिक बिंब, सौंदर्य, कोमलता और प्यार के प्रतीक थे, किंतु अब सामाजिक श्रेणियों व वर्गों के प्रतीक बनकर उभर आए हैं। इन सबके साथ ही निराला कला में सौंदर्य भावना को नकारते नहीं हैं। हॉब्स के अनुकरण पर निराला का यह सोचना था कि संसार में श्रमिक से बढ़कर शक्ति कोई नहीं है। उनका मानना था कि सब कुछ इसी श्रमिक वर्ग के हाथों ही रचा जाता है। इस कविता की भाषा में तो निराला ने विशेष रूप से अत्यंत नवीनता प्रस्तुत की है। श्रमिक वर्ग के जीवन के यथार्थ चित्रण के लिए निराला ने रोमांटिसिज्म के रंगों से पूर्णतः अलग रंग प्रयुक्त किए हैं। इस कविता की भाषा बहुत नपी तुली और आम बातचीत की भाषा के निकट की है। अपनी काव्य सूचनाओं के आरंभ में निराला जिस संस्कृत निष्ठ व किताबी भाषा का प्रयोग करते थे, अब यहाँ आकर अधिक देखने को नहीं मिलती। तत्सम शब्दों के स्थान पर कवि ने आम बोलचाल में आने वाले अरबी फारसी के शब्दों का प्रयोग प्रचुरता से किया है। कुकुरमुत्ता में व्यंग्यात्मक चित्र प्रस्तुत करने के लिए एक शैलीगत साधन के रूप में निराला ने अंग्रेजी के शब्दों का प्रयोग भी किया है।
कवि ने यह प्रयोग शोषक वर्ग के पारस्परिक संवादों के साथ साथ भावनात्मक मूल्यांकन के स्तर पर भी किया है। ये संस्कृत व अंग्रेजी शब्द के मिलकर विशेष प्रभाव छोड़ते हैं। पूंजीवादी समाज में लेखक की स्थिति और भूमिका से संबंधित निराला का व्यंग चित्र अनुपम है। वास्तविक जीवन का व्यंग्यात्मक वर्णन निराला के यथार्थवाद के कलात्मक रंग को निखारता है। निराला के दृष्टिकोण का विकास एक महत्वपूर्ण तथ्य है। वे समाज की वर्ग रचना, श्रमिकों की अग्रणी भूमिका और शोषकों की परोपजीविता समझने लगे थे। उन्हें इस बात का पूरा विश्वास हो गया था कि वर्गों के परस्पर विरोधी हितों के बीच तालमेल नहीं बैठ सकता। निराला की दीर्घ कविता कुकुरमुत्ता को दृष्टांत कथा मानना भी उचित होगा। कुकुरमुत्ता एक पद्य कथा है। इसमें दृष्टांत कथा, व्यंग्यात्मक अन्योक्ति और मूर्तिमत्ता जैसे विशिष्ट लक्षण स्पष्ट रूप से दिखाई पड़ते हैं।